हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल TOPPER GYAN ACADEMY में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे आप सभी के लिए कि जो आपका यूपीएससी एनडीए एग्जाम 2021 है तो उसके रिगार्डिंग कुछ लेटेस्ट अपडेट है। जैसे कि आप सभी को पता है जो आपका एग्ज़ाम है वो तो पोस्टपोन हो चुका है, आप सभी जानते हैं। मगर इससे अलग हम यहाँ पर बात करेंगे जो आपका रिजल्ट है वो कब आएगा, ठीक है, एग्ज़ाम किस दिन होने वाला है, कट ऑफ क्या रहने वाली है, एसएसबी इंटरव्यू की डेट क्या होगी, ज्वाइनिंग डेट क्या होगी, क्या वो भी लेट होगी, और अपना जो नया सेंटर है वो कैसे हम यहाँ पर चूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, एक बार शेयर जरूर कर दें। तो यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं जो आपका एनडीए का एग्ज़ाम है वो आप सभी को पता है पोस्टपोन्ड हो चुका है, ठीक है। कब तक के लिए हो चुका है, आपका जो एग्ज़ाम है वो नवंबर में होने वाला है, ठीक है। तो आप सभी को पता है सीडीएस के एग्ज़ाम के साथ साथ आपका एग्ज़ाम होगा। और यहाँ पर आपको कुछ अपडेट देखने के लिए मिलने वाला है आज का अपडेट। यहाँ पर ये एग्ज़ाम सेंटर की लिस्ट है जिसमें 75 एग्ज़ाम सेंटर यहाँ पर मेंटेन किए गए हैं। तो मैं आपको क्लियर से बता देता हूँ, आपको यहाँ पर सभी स्टेट के अलग-अलग एग्ज़ाम सेंटर यहाँ पर देखने के लिए आपको मिल जाएंगे, ठीक है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर बात करूँगा सिंपल वे में उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश में यहाँ पर देख रहे होंगे कि बरेली सेंटर है, ये पहले नहीं था जो कि ऐड कर दिया गया है। तो यहाँ पर कुछ सेंटर ऐड कर, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आपको वहाँ पर लिंक मिल जाएगा, आप यहाँ से टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं और पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर बात करेंगे कि जो हमारी नया सेंटर है, जिस, जिस किसी लोग को, ठीक है, किसी भी कैंडिडेट को आपको सेलेक्ट करना है न्यू सेंटर, तो आप सेलेक्ट कैसे करेंगे। तो आपको कुछ नहीं करना होगा, आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा यूपीएससी की वेबसाइट पर, या फिर आपको ऑप्शन मिल जाएगा सरकारी रिजल्ट, सरकारी एग्ज़ाम, जब आप वहाँ पर विजिट करेंगे कि आपको वहाँ पर ऑप्शन होगा कि आप अपना सेंटर चेंज कर सकते हैं, आपको फॉर्म एडिट करने का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि जो आपका एग्ज़ाम पोस्टपोन तो हो चुका है, ठीक है, नवंबर में होगा। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं कि एसएसबी डेट क्या होने वाली है, ठीक है। जब आपका एग्ज़ाम हो जाएगा तो आपकी एसएसबी डेट क्या होगी, ठीक है। तो आपकी जो एसएसबी डेट थी वो दिसंबर से जनवरी थी, तो वो कुछ नहीं होगा, सिर्फ जनवरी टू फरवरी कर दी जाएगी। बात कर लेते हैं यहाँ पर सबसे मोस्ट डाउट आ जाता है कि आप सभी का कि एग्ज़ाम सेंटर कैसे चेंज करेंगे, हमने आपको बता दिया है। तो यहाँ पर आता है कि भाई रिज़ल्ट क्या कब आएगा। तो दोस्तों आपका जब एग्ज़ाम नवंबर में होगा तो क्लियर सी बात है उसमें लगभग आपका जो रिज़ल्ट है देखने के लिए मिलने वाला है दिसंबर में, आपको यहाँ पर रिज़ल्ट देखने के लिए मिलेगा। कुछ का डाउट है कि भाई इस बार रिज़ल्ट कब देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों इस बार जो आपका रिज़ल्ट है वो जून के लास्ट में ही देखने के लिए मिलेगा, मतलब 2 से 4 दिन के अंदर अंदर आपका जो रिज़ल्ट है वो आ ही जाएगा, ठीक है, जो आपका एग्ज़ाम हो चुका है। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं कि तो मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगा, यदि आप लोग अनअकैडमी पर प्लस कोर्स खरीदना चाहते हैं या फिर फ्री क्लासेस लेना चाहते हैं तो आप लें, मगर वहाँ पर आप लोग जाकर एक ही कोड यूज़ करें जिसका नाम है टॉप फिफ्टी, जिस पर आपको सारे के सारे टीचर फ्री में पढ़ाएंगे। या फिर आप यहाँ पर जावेद सर भी कोड यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, जावेद सर भी आप यहाँ पर कोड यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप यहाँ पर टॉप फिफ्टी कोड यूज़ करें। और यहाँ पर आपके लिए प्राइस हाइक चल रही है फर्स्ट जुलाई से एनडीए एयरफोर्स नेवी के बैच के लिए। तो यहाँ पर एक लक्ष्य बैच है एयरफोर्स का कंप्लीट और एक ज़बरदस्त बैच स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, बहुत अच्छी फैकल्टी के साथ। और मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि एनडीए में लास्ट टाइम यहाँ पर 250 सिलेक्शन देखने के लिए मिले थे, उससे ज़्यादा ही होंगे, ठीक है। मगर यहाँ पर जो उड़ान बैच है वो स्टार्ट हो रहा है आपका ट्वेंटी थर्ड जून से, तो आप लोग इसे ज्वाइन कर सकते हैं। बिल्कुल फ्रेश बैच है और आपका सारा सिलेबस करा दिया जाएगा इस बैच के अंतर्गत। तो उसे ज्वाइन करने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको गेट सब्सक्राइब नाउ पर क्लिक करना है और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक here कर देते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पर one month, three month, six month, आप जितने मंथ लेना चाहते हैं। थ्री मंथ पर आपको वन मंथ फ्री मिलता है, आपको फोर मंथ्स हो जाता है, आपको यहाँ पर ट्वेल्थ मंथ पर आपको टू मंथ्स फ्री मिलता है, आपको यहाँ पर फोर्टीन मंथ, ठीक है, यहाँ पर आपको हो जाता है। तो आप लोगों को कोड यूज़ करना है। यहाँ पर क्या कोड यूज़ करना है, टॉप फिफ्टी कोड यूज़ करें, जिससे आपको यहाँ पर डिस्काउंट देखने के लिए मिल जाएगा। कि भाई जो आपका रिजल्ट है, ठीक है, वो तो बता दिया हमने, मगर जो कट ऑफ है वो क्या रहने वाली है। तो दोस्तों कट ऑफ के रिगार्डिंग मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप लोगों की जो कट ऑफ है, आप लगभग कट ऑफ को 360 नंबर मानकर अपने एग्ज़ाम की तैयारी स्टार्ट कर दें, क्योंकि इससे कम पर आपकी कट ऑफ नहीं रहने वाली है, इससे ज़्यादा ही जाएगी, ये बात याद रख लें, ठीक है। क्योंकि नेक्स्ट स्टूडेंट भी आ चुके हैं लेवल में, फाइट में, और यहाँ पर जो ओल्ड थे वो तो निकल चुके हैं, तो आपकी कट ऑफ यहाँ पर 360 नंबर ही जाएगी। तो आप इसी के मुताबिक अपना शुरू करें, ठीक है। जो आपका सेफ स्कोर है मैं आपको बता दूं, लगभग आप 150 नंबर से ज़्यादा मैथ्स में स्कोर करते हैं तो आपके लिए सबसे बड़ा बेनिफिट हो जाएगा। 150 नंबर आप इसमें करें, साथ में 100 नंबर आप इंग्लिश में गेन करें, 100 या 80 नंबर आप यहाँ पर इंग्लिश में कर लें। बाकी जो बच जाते हैं उसमें आप अपना साइंस, फिजिक्स, मैथ, ठीक है, फिजिक्स आपका chemistry, biology, history, geography, polity, economy और अपना करंट अफेयर्स में कवर कर लें, ठीक है। तो मैं आपको 150 नंबर आप लोग अपना मैथ में मेहनत से करें। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं इसका सिलेबस क्या है भाई, तैयारी किस हिसाब से करें, आपको यदि पूछने हैं तो कमेंट बॉक्स में एक बार बता दें, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने रिजल्ट डेट आपको बता दी है, सारी की सारी बातें मैंने आपको क्लियर के इन्फॉर्मेशन दे दी है। यदि आप भी, ठीक है, अभी भी किसी का कोई भी डाउट रह जाता है तो आप हमसे कमेंट करके कुछ भी पूछ सकते हैं। तो आपको एग्जाम सेंटर चेंज करना है तो आप जाएँ ऑफिशियल वेबसाइट पर, वहाँ पर जाकर चेंज कर सकते हैं। कैसे करना है वो भी हम आपको बता देंगे नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपको करना है तो हम बता देंगे, ठीक है। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी, तब तक के लिए जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और चैनल को सपोर्ट भी करें।